मेरे नमस्कार मेरे नाम निखिल है और आप सभी का एक बार फिर से सुवागत है हमारे चैनल में दोस्तों आज जो हम आपके लिए गाड़ी लेकर आये हैं यह गाड़ी स्केल भी है अगर कोई भाई खरीदना चाहता है तो यह गाड़ी है हाई उंडाई की एसेंट जो की 2010 से पहले एसेंट आया करती थी 2004 मोडल रहने वाली है डीजल की गाड़ी है एक लाग दस हजार किलोमेटर चली हुए है दोस्तों प्राइज हम इसके आपको लास्ट में बताएंगे वीडियो के पहले आप इंजोए किजिए और देखिए गाड़ी कैसी है और कैसी कंडिशन मे दोस्तों यह गाड़ी है 2004 मोडल हमने इसका आइड कर दिया है जो इसके ओनर है वो कह रहे थे कि नंबर नहीं दिखाना है कंडिशन कुछ ऐसी रहने वाली है फ्रेंट आयर दोस्तों इसमें 60% के आसपास है अलाइविल नहीं है वील के अप लगे हुए है यह कुछ साइड प्रोफाइल यहां पर गाड़ी पर कुछ डेंट है यह देखो औरिजिनल कलर है दोस्तों तो 2004 मोडल गाड़ी है और 17 साल पुरानी यह कुछ इसकी साइड प्रोफाइल है थोड़ा डेंट पेंट गाड़ी मांग रही है पिछले टायर जो है वो 20% लगबग है बीस परसेंट 15 बीस पस इस तो ज्यादा नहीं है पिछले बंपर में दो नट लगवागे बंपर कसा हुआ है यह कुछ रियर रियर बंपर इसका पेंटेड है कहीं बार फिर से पेंट मांग रहा जग जग से फटा हुआ है यह लाइट टूटी हुई है गाड़ी लगी हु कि यह भी लगी हुई है दोसो 17 साल पुरानी गाड़ी के हिसाब से काफी अच्छी कंडिशन इस गाड़ी की है आप देख पा रहे होंगे दोसों हम आपको दिखाते हैं गाड़ी का इंजन किस कंडिशन में है तो यह गाड़ी का इंजन है कि टाटा कीक बैंट्री के अंदर रखी हुई है एसी वगेरा हीटर वगेरा सब ठीक है टर्ब अच्छा है गाड़ी का इंजन दोस्तों हुआ हुआ नहीं है अकोर्डिंग टू जो गाड़ी के सेलर है जो मालिक है और उन्हें बताया है कि गाड़ी का इंजन SPEAKER हुआ है नहीं है ऑग दैत अवाज कैसी है लो आ ऊपर पूरा है गाड़ी के अंदर दोस्तो ऐसी कुछ आवाज है इंजन वाइब्रेशन कर रहा है लेकिन पाकी कर दे बन यह उपर का कुछ मैटिंग सा हटा पड़ा हुआ है 217 साल पुरानी गाड़ी में वैसे मैटिंग अगयरा लोग निकाल के फैंक देते हैं खराब हो जाते हैं इसमें मिलेगा आपको हैडलाइट ओरिजिनल है बाकी आगे से थोड़ी पेंट है पीछे से पेंट है गाड़ी अब देख खिड़की दिखाते हैं आपको यह दोस्तों ड्राइवर साइड खिड़की लटकी लटकी हुई है इसकी यह वाले कबजे बदले जाएंगे जो यहां पर लगे होते हैं कुछ यह पावर विंडो में यह गाड़ी आपको मिलती है चारो विंडो इसमें पावर है फ्रेंट भी रियर भी और पावर इस्टेरिंग मिलता है हाइड्रोलिक पावर इस्टेरिंग इसके अंदर आ शिक्स वे वो बोलते है राजकर नहीं गाडियों में कि शिक्स वे एड़ेस्टेबल सीटी में आपको मिलती है 2004 मोडल गाड़ी में एक लाग दस हजार किलोमेटर यह चल लही हुई है ऐसा कुछ इसमें इंस्ट्रूमेंट कलस्टर आपको मिलता है मेटर जिसको बोलते हैं डैक मियूरिक सिस्टम भी आपको इसमें मिल जाता है यह पीछे आली खड़की जमाई बिल्कुल स्मूथ है जैसी कंपन ने दी थी यह कुछ पीछे से गाड़ी का लुक इस तरह का आता है दोस्तो सबसे में चीज जो है यह जो हैंडिल है यह टिल्ट एडजस्टेबल है से अपड़ाउन हो जाता है अपनी हाइट के अनुसार आप इसको एडजस्ट कर सकते हैं दोस्तो यह गाड़ी फाइव गियर में यह जो और वीम से हैं यह आपको मैनुवली एडजस्टेबल मिलते हैं आटोमेटिक नहीं मिलते हैं पीछे का को जैसा रहने आधा है यह कुछ खिड़की का पड़दा दोस्तो आपको इसकी डिगगी खोल के दिखाते हैं यहां से इसका डिगगी का बटन मिलता है इसमें खोलने के लिए आपको पीछे चलते हैं दोस्तों यह डिगए जोगी बहुत ज़्यादा गंदी हालत में फिलाल है इसमें आपको दो हुक भी मिलते हैं गाड़ी में एक ये इदर एक ये इदर दो हुक भी आपको इसमें मिलते हैं कुछ ऐसी दोस्तों वैसे खिड़किया वगरा सब ठीक है बस एक ड्राइवर साइड की खिड़की जो हलकी सी लटकी हुई है शीट कवर नहीं है गाड़ी के अंदर ये एसी वगरा की फैन स्पीड वगरा एड़स्ट करने के लिए यहां से एसी होनों फुता ये दोस्तों दो टू का फोल्डर ये ऐसे बंदो जाता है ऐसे खुल जाता है ये हाइट है हैंडल को अपन डाउन करने के लिए दोस्तों इस गाड़ी में अब तक इन जन से रिलेटेड कोई काम नहीं हुआ है बैंटरी बदली हुई है टाटा कमपनी की बैंटरी इसमें रखी हुई है तरबो वगएर असे रिलेटेड कोई काम नहीं हुआ है गाड़ी एक लाग दहाजार किलोमेटर चली हुई है ठीक है आगे से ये फ्रेंट बमफर वो साइड और वो साइड एक्सिडेंटल है ये पेंटेड है जोनों चीजे रियर बमफर भी पेंट है और वो साइड में से गाड़ी लगी हुई है छोटी मोटी टचिंग्स तो पुलानी गाड़ी में रहती है दोसो इस गाड़ी का जो डिमांड प्राइज है वो रहने वाला है 70,000 रुपीज 70,000 रुपे अगर कोई भाई इस गाड़ी को पसंद कर देंगे अगर कोई भाई मेरा इंट्रेस्टेड है लेना चाहता है तो वो हमें उस नंबर पर कॉंटेट करके इसके गाड़ी के ओवनर जो है उनसे बात करके गाड़ी पर्चेज कर सकता है धन्यवाद दोस्तों गर आपको आज की हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो वी